Welcome friend, आज का ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। ये LG error code के बारे में है, तो ध्यान से देखें। इस वीडियो को आप अंत तक देखें और इसमें दी गई सारी जानकारी आपके बहुत काम की है। तो वीडियो को अंत तक देखें, इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारा एरर कोड आता है, वो आता है C1 और CH1। इस एरर कोड में टेम्परेचर सेंसर का प्रॉब्लम होता है, तो ये एरर कोड आता है। तो आप टेम्परेचर सेंसर चेंज कर दें या तो उसका कनेक्शन चेक कर लें। उसके आगे आता है हमारा C2 और CH2, outdoor temperature sensor का प्रॉब्लम होता है, तो इसको चेक कर लें। इसके बाद आता है हमारा CH4 और C4 दोनों एक ही चीज़ है। इसमें हीटसिंक टेम्परेचर का PCB होता है, उसके अंदर जो हीटसिंक होती है, हीटसिंक के ऊपर टेम्परेचर सेंसर होता है। आता है हमारा C5 और CH5, इसमें अंदर कम्युनिकेशन एरर है। C6 exclusive current DC power circuit, इस सर्किट के अंदर का प्रॉब्लम है, सर्किट चेक करें। उसके बाद आता है C7 CH7 exclusive compressor current. हमारा जो कंप्रेसर होता है उसका करंट ओवर होता है, वो चेक कर लीजिए, यानी एम्पियर प्लस। उसके बाद होता है C8 और CH8, indoor fan motor नहीं चलेगा तो ये प्रॉब्लम आता है, एरर आता है। उसके बाद आता है हमारा C9 CH9, outdoor fan motor नहीं चलेगी तो ये एरर आता है, आउटडोर फैन मोटर चेक करें। CA1 discharge temperature का टेम्परेचर हाई होने से 130 डिग्री प्लस। उसके बाद हमारा एरर होता है CA2 faulty discharge thermistor, discharge line में थर्मिस्टर होता है वो ख़राब हो सकता है। आगे आता है CC EPROM error, ये EPROM error होता है, तो उसको EPROM check करें। उसके बाद होता है CD inverter, outdoor compressor के अंदर जो PCB होता है
उस PCB में
इन्वर्टर मॉड्यूल होता है, उसमें प्रॉब्लम होता है। इसके बाद अभी आता है PO system in power module. ये खराबी नहीं है, ये पावर मोड में चला जाता है।
तब ये डिस्प्ले में PO दिखाता है।
LO भी एक फॉल्ट नहीं है, ये भी सिस्टम टेस्ट मोड में चला जाता है तब आता है। Thank you.